हे किड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे। तो जो है आज हम पढ़ेंगे हिंदी से चैप्टर 16 lalu aur peelu। जो लालू है और पीलू है, ये क्या है भाई दोनों चीजें? ये है एक मुर्गी के दो बच्चे, जिन्हें हम क्या कहते हैं, चूजे भी कहते हैं। तो अब हम इस कहानी में पढ़ते हैं जब हमें अच्छे से समझ में आए, आएगा। एक मुर्गी थी, मुर्गी के दो चूजे थे। चूजे किसको कहा जाता है? चूजे कहा जाता है बच्चों को। एक का नाम था लालू तो दूसरे का नाम था पीलू। एक का नाम क्या था? लालू और पीलू। लालू को लाल चीजें, लालू लाल चीजें खाता था, पीलू पीली चीजें खाता था। अब समझ में आया इनका नाम क्यों क्यों रखा गया था लालू? क्योंकि जो लालू था उसको लाल रंग की चीजें बहुत पसंद थी और जो पीलू था उसको पीले रंग की चीजें बहुत ज्यादा पसंद थी, इसलिए इनका नाम लालू रखा गया और पीलू रखा गया। एक दिन लालू ने एक पौधे पर कुछ लाल लाल देखा। किसने? लालू ने। लालू ने उसे खा लिया। अरे ये तो लाल मिर्च थी। लालू को खाने खाने के बाद पता लगा ये तो लाल मिर्च थी। देखो ये रहे दोनों इसके मुर्गी के बच्चे। लालू की जीभ जलने लगी, वह रोने लगा। मुर्गी दौड़ी दौड़ी आई। जब उसने देखा कि जो लालू है उसका छोटा सा बच्चा जो है वो रो रहा है, तो वो दौड़कर आई। पीलू भी भागा। वह पीलू वह पीले पीले गुड़ का टुकड़ा ले आया। जब उसने देखा, किसने? पीलू ने, कि लालू की जो जीभ है वो जल रही है, तो वो क्या करा उनने मीठी सी मीठी मीठी गुड़ जो होते हैं, गुड़ का एक टुकड़ा ले आया। लालू ने झट गुड़ खाया, उसके मुंह की जलन ठीक हो गई। मुर्गी ने lalu aur peelu को लिपटा लिया। लिपटाने का अर्थ क्या है? लिपटाने का अर्थ है अपने गोदी में उठा लिया। तो अब मैं एक बार आपको फिर से इस स्टोरी का अर्थ बता देती हूँ। एक मुर्गी के दो बच्चे थे, एक का नाम था लालू और एक का नाम था पीलू।
लालू को लाल रंग की चीजें खाना बहुत पसंद था और पीलू को पीले रंग की। एक दिन लालू जो है वो पेड़ पर एक चीज देखता है लाल रंग की, वो उसे खा लेता है और उसे खाना खाने उस चीज को खाने के बाद उसको पता लगता है अरे ये तो मिर्च थी। वो रोने लग जाता है। जब ही जब वो रोता है तो मुर्गी और मुर्गी का दूसरा वाला बच्चा पीलू उसको रोते हुए देख भागे भागे आते हैं और पीलू जब देखता है कि इसको जलन हो रही है तो वो एक गुड़ का टुकड़ा, मीठी सी गुड़ का टुकड़ा लेकर आ जाता है और उसकी जलन ठीक हो जाती है। तो हम इसकी एक्सरसाइज कर लेते हैं। क्या होता अगर lalu aur peelu को सफेद और हरी चीजें पसंद होती तो क्या उनके नाम अलग-अलग होते? तो मैं आपको पहले ये बता देती हूँ, किसी के भी नाम पसंद की उनकी पसंद की चीजें हैं उनके अकॉर्डिंग नहीं रखा जाता है किसी का भी नाम। लेकिन इस कहानी में इसी के ऊपर रखा गया है कि लालू को लाल रंग की चीज पसंद है इसलिए उसका नाम लालू रखा गया है, पीलू को पीले रंग की चीज पसंद है। तो हाँ, अगर इस कविता के अकॉर्डिंग हम देखें तो लालू को lalu aur peelu जो है उनको सफेद और हरी हरी चीजें जैसे कि पसंद इसमें कह रहे हैं तो उनका नाम सफेद और हरी रख जाता। फिर वे क्या क्या खाते? तो पहले तो अगर इसमें कह रहे हैं कि अगर lalu aur peelu को सफेद और हरे रंग की चीजें पसंद होती तो क्या उनका नाम अलग होता? हाँ, तो उनका नाम हम रखते भूरू और जो दूसरा वाला है उसको हरू। तो इन दोनों के नाम इस कविता के अकॉर्डिंग हमारे चेंज होते। तो इन दोनों को क्या क्या फिर पसंद आता? जो भूरू है सफेद चीजें उसको पसंद आती, जैसे कि इस कविता के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो जैसे कि दूध, दही, तो बच्चों मैंने यहाँ पर भूरू और हरू वाली चीज़ें सारी लिख दी हैं कि उनको क्या क्या पसंद होता। अगर भूरू जो है, अगर लालू जो है भूरू होता तो उसको सफ़ेद चीज़ें पसंद होती, जैसे कि दूध, दही, मलाई और पनीर। और अगर जो पीलू है, अगर वो हरू होता तो उसको हरी चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद होती, जैसे कि पालक, हरी मिर्च, धनिया, मटर, है ना। तो अब हम आगे चलते हैं। लाल में लाल मिर्च खाते ही लालू की जीभ जल गई। तुम्हारी जीभ क्या क्या खाने से, खाने पीने से जल जाती है? तो हमें बताना है कि हमारी चीज़ें जो, हमारी जो जीभ है वो क्या क्या खाने और पीने से जल जाती है। मैंने यहाँ पर बच्चों सारे ही मैंने चीज़ें लिख दी है कि किन किन चीज़ों से हमारा मुंह जल जाता है। तो हमारा गर्म दूध पीने से हमारा मुंह जल जाता है, तीखी सब्जी खाने से हमारा मुंह जल जाता है और मिर्च और गरम गरम पानी पीने से हमारी जो जीभ होती है वो जल जाती है। तो आगे है, जीभ जलने पर तुम क्या क्या करते हो? तो हमें बताना है कि जीभ जलने पर हमें क्या क्या करते हैं। तो हम कुछ मीठी सी चीज़ खा लेते हैं। तो बच्चों जब भी हमारी जीभ जो है जल जाती है तो हम क्या करते हैं, हम कुछ भी मीठी सी चीज़ खा लेते हैं, ठंडा ठंडा दूध पी लेते हैं, पानी पी लेते हैं, शहद खा लेते हैं, जिससे क्या होता है हमारी जो जीभ है उसको बहुत ज़्यादा आराम मिलता है जलने से। तो ये आपका चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। I hope आपको ये चैप्टर अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करो, शेयर करना और शेयर करके सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you for watching my video. Thank you.